आजकल cake की बात करें तो cake तो हर एक को पसंद आता है और ख़ासकर अगर डायबिटीज़ पेशेंट हो या शुगर फ्री cake खाना चाहते हो तो ये recipe बनी है बिल्कुल उन लोगों के लिए जिसमें ना तो शुगर है, ना मिल्क पाउडर है और ना Butter है और ना ही मैदा है। तो इस तरीके का इंटरेस्टिंग cake अगर मिल जाए तो फिर क्या मज़े हैं। हाय फ्रेंड्स, मैं Ruchi Saxena, founder of RGS Culinary, स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल में। recipe स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी बात कहना चाहूँगी, अगर आप चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलें। वीडियो पसंद आती है तो उसे लाइक कर दीजिए, जैसा कि यूट्यूब का रूल है, आने वाली न्यू नोटिफिकेशन आप तक ईजिली पहुंच सके। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी recipe. कोई भी cake बनाने के लिए बहुत छोटी सी प्रोसेस है। वेट इंग्रेडिएंट और ड्राई इंग्रेडिएंट दोनों को एक साथ मिलाकर तैयार किया जाता है और baking के लिए रखा जाता है। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं रेडी करने वाली हूँ ड्राई इंग्रेडिएंट। ड्राई इंग्रेडिएंट के लिए मैंने लिया है यहाँ पर 1 cup wheat flour, 1 teaspoon baking powder और हाफ टी स्पून baking सोडा। अब मैं इसमें डाल रही हूँ चुटकी भर नमक, जो कि हेल्प करेगा लिवनिंग एजेंट को एक्टिवेट करने के लिए। मैंने यहाँ पर ड्राई इंग्रेडिएंट रेडी कर लिया है और चलते हैं अपने वेट इंग्रेडिएंट की तरफ, जिसके लिए मैंने यहाँ पर ले लिया है एक बोल। अब मैं इसमें डालने वाली हूँ आधा कप ये दही। दही हमें रूम टेम्परेचर पर लेना है, याद रखिए बिल्कुल फ्रिज किया हुआ नहीं होना चाहिए। और यहाँ पर साथ ही में मैंने लिया है नारियल का जैगरी पाउडर। ये दही और जैगरी पाउडर को मैंने यहाँ पर काफ़ी अच्छे से बीट कर लिया है। इलेक्ट्रॉनिक बीटर की कोई ज़रूरत नहीं है, इसे हमें जस्ट एक स्मूथ कंसिस्टेंसी का करना है। याद रखिए इस cake में किसी भी तरीके का कोई टेस्ट मेकर नहीं पड़ा हुआ है जिससे इसके टेस्ट को और भी इन्हेंस किया जा सके। लेकिन अगर आप डालना चाहते हैं तो आप इसमें मिल्क पाउडर और फ्रेश क्रीम का इस्तेमाल कर सकते हैं। अकॉर्डिंग टू recipe यहाँ पर लगने वाला है आधा कप दूध, जिसमें से आधा दूध मैंने अभी यहाँ पर डाल दिया है। जस्ट विस्कर की हेल्प से हम इसे अच्छे से विस्क कर लेंगे। cake sponge को फ्लफ़ी बनाने के लिए यहाँ पर मैं ऐड कर रही हूँ 1 टेबल स्पून विनेगर। तो यहाँ पर जो विनेगर है वो 2 पार्ट में ऐड करेंगे। अकॉर्डिंग टू recipe विनेगर हमारा 1 टेबल स्पून है, जिसमें से यहाँ पर मैं 1 टीस्पून पहले डाल रही हूँ। तो इसे डालने के बाद में बैटर को अच्छे से विस्क कर लेंगे दोबारा से। एक अच्छे cake sponge को बेक करने के लिए जो हमारा मेन इंग्रेडिएंट होता है वो है ऑयल, जो हमारा जो cake sponge होता है उसको मॉइस्ट करने के लिए हेल्प करता है। यहाँ पर 1/3 कप मैंने ऑयल का लिया है, जो वेजिटेबल ऑयल है। आप इसकी जगह पर अगर Butter लेना चाहते हैं तो आप मेल्टेड करके Butter ले सकते हैं। cake sponge को अगर आप और भी टेस्टी बनाना चाहते हैं तो आप यहाँ पर 1 टेबल स्पून मिल्क पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हैं, जो आपने मिल्क यहाँ पर ऐड किया है।
यहाँ पर मिल्क की जगह पर आप 2 tablespoon fresh cream milk में ऐड करके यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पर जो मैंने ऑयल ऐड किया है, इस ऑयल की जगह पर इसे बटर से, मेल्टेड बटर से रिप्लेस किया जा सकता है, जिससे आपका जो cake sponge है वो और भी टेस्टी बन सकता है। बहुत सारे लोग हैं जिनको हेल्दी चीज़ें टेस्टी तो नहीं लगती हैं, लेकिन सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद होती हैं, तो ये recipe बनाकर ज़रूर ट्राई करें। cake को फ्लेवर देने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है 2 teaspoon vanilla essence. Vanilla essence की जगह पर अगर आप इलायची पाउडर डालना चाहते हैं तो आप डाल सकते हैं। जैगरी के साथ में इलायची का कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा आता है। हमारे यहाँ पर वेट इंग्रेडिएंट रेडी हो गया है और ड्राई इंग्रेडिएंट भी रेडी है, तो इसे साइड में रखते हैं। और अब हम यहाँ पर कुछ टूटी फ्रूटी लेने वाले हैं। टूटी फ्रूटी में हम थोड़ा सा यहाँ पर जो है मैदा आप डाल सकते हैं, नहीं तो आप वीट फ्लावर जिससे आप cake बना रहे हैं उसे आप यहाँ पर थोड़ा सा डालकर इसे मिक्स कर लीजिए। इससे होगा ये कि आपका जो ये कोई भी नट्स ऐड करें या फिर टूटी फ्रूटी ऐड करें या चेरी ऐड करें, तो उसे इस प्रोसेस को करना ज़रूरी है, जिससे ये तली में चिपकेगा नहीं और बीच में बिल्कुल उस तरीके से बना रहेगा। आप ऊपर से अगर गार्निश करेंगे कि सो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर थर्ड पार्ट भी रेडी कर लिया है और अब आती है बारी हमारा जो वेट इंग्रेडिएंट और ड्राई इंग्रेडिएंट है दोनों को एक साथ मिलाने की। तो चलिए अपनी इस प्रोसेस को शुरू करते हैं, जिसके लिए यहाँ पर मैंने जो वेट इंग्रेडिएंट का बोल था वो ले लिया है और हमारा जो ड्राई इंग्रेडिएंट है उसे छान कर इस्तेमाल करना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पर मैंने उसे एक स्टेनर में डाल लिया है और अब हम इसे अच्छे तरीके से छान लेंगे। ड्राई इंग्रेडिएंट को छान कर लेना ज़रूरी है, क्योंकि छानने से इसमें जो हवा भरती है, एयर ही होता है वो, उससे हमारा जो cake है वो सभी इंग्रेडिएंट के साथ में, लाइक जो हमने यहाँ पर लिवनिंग एजेंट डाला है उसके साथ रिएक्ट करने के बाद में वो एयरी हो जाता है, जिसकी वजह से हमारा sponge बहुत अच्छा सा बन के आता है। और छानने से जो इसमें गुलथियाँ पड़ती हैं वो भी निकल जाती हैं। तो अब मैंने यहाँ पर जो टूटी फ्रूटी मिक्स करके लिया था उसे मैं यहाँ पर हाफ ऐड कर दूँगी। cake के सारे एलिमेंट यहाँ पर मैंने मिला लिए हैं और अब यहाँ पर cut and fold method apply करते हुए हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। यहाँ पर स्पेटुला की हेल्प से कट एंड फोल्ड का मेथड देते हुए इस तरीके से मिक्स करना है और उसके बाद जो यहाँ पर हमारे बचे हुए इंग्रेडिएंट थे अब हम वो एक एक करके इसमें ऐड करेंगे। आधा बचा हुआ दूध हम यहाँ पर cake की कंसिस्टेंसी को एडजस्ट करने के लिए ऐड करेंगे, इसीलिए मैंने पहले यहाँ पर थोड़े से दूध को रोक के रखा था। और साथ ही में यहाँ पर जो हमारा 1 टीस्पून विनेगर है वो हम यहाँ पर दोबारा से ऐड करेंगे। आप यहाँ पर नॉर्मल सिंथेटिक विनेगर की जगह पर एप्पल साइडर विनेगर भी ले सकते हैं, लेकिन इसे बस इस तरीके से मिक्स करने के बाद में बहुत ज़्यादा देर तक नहीं छोड़ेंगे और इसे तुरंत ही baking टिन में डालकर और बेक करने के लिए रखेंगे। तो baking के लिए मैं आपको यहाँ पर इसे गैस में बेक करके दिखाने वाली हूँ। किस तरीके से अवन में ये cake बेक होता है उसी तरीके से यहाँ पर ये cake कढ़ाई में आज बेक होने वाला है।
So friends, cake batter ready हो गया है और ये cake टिन में जाने के लिए बिल्कुल रेडी है। तो यहाँ पर हमारी जो cake टिन है उसे फटाफट से रेडी कर लेते हैं। आप यहाँ पर डायरेक्ट बटर पेपर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर मैं आपको अगर बटर पेपर नहीं है तो कैसे हमारा जो cake है वो आसानी से बाहर आ सकता है, तो मैंने यहाँ पर थोड़ा सा इसे ग्रीजिंग कर ली है ऑयल से। टिन को अच्छे से यहाँ पर ऑयल के साथ ग्रीस करना है और 1 टीस्पून व्हीट फ्लावर के साथ में इसे चारों तरफ कोट करते हुए जितना एक्स्ट्रा एक्सेस फ्लावर है उसको अच्छे से झाड़ देना है और चारों तरफ इस तरीके से घुमाते हुए हमारी जो cake टिन है वो cake बैटर जाने के लिए बिल्कुल रेडी है। सो फ्रेंड्स, हमारा cake टिन भी रेडी है और cake बैटर भी रेडी है। तो अब हम इसे यहाँ पर पोर कर लेते हैं। पोर करने के बाद में इसे थोड़ा सा टैप करना ज़रूरी है जिससे इसकी एजेस जो हैं वो सारी अच्छे से बराबर हो जाए। तो कम से कम इसे टैप करना 10 to 20 time अच्छे से इसे टैप करना ज़रूरी है, जिससे ये बैटर चारों तरफ फैल जाए। और अब मैं इसकी गार्निश के लिए यहाँ पर थोड़ा सा ये जो टूटी फ्रूटी बचा के रखी थी तो यहाँ पर ये मैंने अच्छे से डाल दी, जिससे हमारा cake जो है वो देखने में और भी सुंदर लगने लगा। तो ये सिर्फ टेस्टी हेल्दी ही नहीं है, ये देखने में भी उतना ही सुंदर लग रहा है। तो इसे बनाकर ज़रूर ट्राई करिएगा। और चलिए फिर अब चलते हैं इसकी baking के लिए। तो इसे मैं बेक करने वाली हूँ कढ़ाई में। तो कढ़ाई में मैंने यहाँ पर इस तरीके से, या तो आप कोई स्टैंड हो वो रख सकते हैं। यहाँ पर मैंने एक कटोरी रखी है, ये cake जुगाड़ के साथ में बन रहा है तो यहाँ पर जुगाड़ के लिए मैंने एक कटोरी रखी है और उसके ऊपर मैंने ये cake टिन प्लेस कर दिया है और इस पर मैंने इसे ग्लास लिड से कवर कर दिया है।
जिस तरीके से ओवन को पहले प्री हीट कर लेते हैं उसी तरीके से मैंने यहाँ पे कढ़ाई को प्री हीट किया है और अब मैं इसे यहाँ पर 30 to 35 minutes के लिए बेक करने वाली हूँ। सो फ्रेंड्स, हमारा cake बेक हो चुका है, ये आप देख सकते हैं कितना अच्छा देखने में लग रहा है। सो फ्रेंड्स, आप भी अपने घरों में इस cake को बनाकर ज़रूर ट्राई करिएगा।
सो फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे आने वाली नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। और अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो आप वीडियो को लाइक कर दीजिए। इसी के साथ मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट recipe के साथ। Bye bye.